तो यहाँ से देखो पहले तो अपने को देखो फंक्शन क्या दिया हुआ है, यानी एक फंक्शन है जो कि कहाँ से कहाँ पे define, real number to real number define है, ठीक है। दूसरा यहाँ पे y equal to f of x है जिसको एक्स स्क्वायर हम लिखते हैं, ठीक है जी। यहाँ पे यहाँ तक बातें सही हैं अपनी, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक किसी को, ठीक है। तो अब यहाँ से अपने को फंक्शन दिया हुआ, अब क्या करने वाले, ये जो अपने पास देखो हम पता है कि ये अपने आउटपुट होता है, ये अपना क्या होता है इनपुट होता है, ये अपना क्या होता है, ये अपना वो देखिएगा कि एक्स है वो अपना क्या होता है इनपुट और वाई होता है वो आपका क्या होता है आउटपुट होता है, ये हमें पता है। तो अब क्या करने वाले, जैसे जैसे हमें एक्स की वैल्यू पुट करनी है भाई, देखो एक्स की वैल्यू आपको फोर करनी है तो उस टाइम पे y आपका कितना आएगा माइनस का फोर का होल स्क्वायर, तो आपका इस टाइम पे y कितना आएगा सिक्सटीन आएगा, तो यहाँ से सिक्सटीन आएगा। इसी प्रकार यदि x की वैल्यू आप थ्री रखते हो तो उस टाइम पे आपकी y की वैल्यू माइनस थ्री का होल स्क्वायर इक्वल टू क्या आएगा नाइन आएगा। यदि आपने किसी टाइम पे x इक्वल टू माइनस का टू रखा तो y इक्वल टू कितना आएगा ये इसका, और ये कितना आएगा फोर आएगा, ठीक है। तो यहाँ से जब भी आपने x इक्वल टू जीरो किया तो यहाँ से y इक्वल टू आपके लिए क्या आया भाई, y इक्वल टू आपके लिए आया जीरो, जीरो का whole square equal to zero. यहाँ तक क्लियर। अब वन के सिमिलरली यदि आप वन के ऊपर आपका क्या करोगे टेस्टिंग करोगे तो x की जगह वन रख दो, x की जगह वन रखते आपके लिए वन का होल स्क्वायर आ गया, ठीक है। इसी में दूसरी बात कि x इक्वल टू वाई आया, y फोर है x इक्वल टू, तो उस टाइम पे आपके लिए देखिएगा कि सिक्सटीन है। तो वो थोड़ा सा यदि लॉजिकली चलेंगे तो यहाँ पे आपके लिए नाइन आया, यहाँ पे आपके लिए फोर आया, यहाँ पे वन आया, जीरो आया, वन आया, टू आया, थ्री आया, फोर आया, यहाँ पे फोर आया अगेन, यहाँ पे नाइन आया, यहाँ पे सिक्सटीन आया, यहाँ पे आया ट्वेंटी फाइव। यहाँ तक ठीक है सब कुछ। देखो इस प्रकार से अपने वो गिवन टेबल थी जिसको हमने फिलअप किया था जो अपने क्वेश्चन में गिवन है। अब इसका हम ग्राफ बन, बनाते हैं। ग्राफ कैसे बनाते हैं, जैसे हमने इलेवेंथ में क्या किया था इक्वेशंस को सोल्व करने में जिस तरीके से हमने एक्स और वाई कैसे वहाँ पे डिनोट करते थे वही काम यहाँ पे करना है, ठीक है। तो यहाँ से कैसे क्या करते हैं देखिएगा, यहाँ पे ये आपका देखिएगा कि एक्स वाई प्लेन है, ठीक है जी। ये आपका क्या है वाई एक्सिस है, ये आपके लिए एक्स एक्सिस है, ठीक है। यहाँ पे अब देखो यहाँ से क्या आएगा, यहाँ पे आपको एक्स की वैल्यू कितनी लेनी है भाई वन टू थ्री फोर, यहाँ तक। अब यहाँ पे देखो एक्स की वैल्यू वन माइनस का टू माइनस का थ्री माइनस का फोर, और यहाँ पे रियल नंबर तक अपने को जाना है तो माइनस इनफाइनाइट और यहाँ पे प्लस इनफाइनाइट, ठीक है। अब देखो जैसे हमने वन वैल्यू दी इसको, वन देते ये अपने को देखो y पे क्या क्या दे रहा है, y पे वन, फिर यहाँ पे फोर भी दे रहा है, यहाँ पे आपको देखिए नाइन भी दे रहा है, यहाँ पे देखो आपको एट भी दे रहा है, और यहाँ पे आपको एट नहीं, यहाँ पे दे रहा आपको सिक्सटीन, यहाँ पे दे रहा आपको ट्वेंटी फाइव। इस तरीके से आपका ग्राफ ड्रॉ होता जा रहा है। तो जैसे ही आपने देखो यहाँ पे वन के ऊपर देखो वन, फिर देखो टू पे कितना आया, टू पे आपके लिए फोर आया, थ्री पे आपके लिए देखो कितना आया, सिक्सटीन आया यहाँ पे, ठीक है। और जैसे फोर, ठीक है, यहाँ पे थ्री पे कितना है आपके लिए नाइन, ठीक है, यहाँ पे फोर पे कितना है सिक्सटीन, इस तरीके से, ठीक है। तो इस तरीके से आपके लिए देखो इस तरीके से बन रहा है। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे यदि आपने माइनस वन के ऊपर वैल्यू कितनी आई भाई आपकी, थोड़ा सा इसको इसके पास में लिखते हैं भाई। अब यहाँ से वन के ऊपर ये, फिर यहाँ पे टू पे फोर आया, फिर यहाँ पे थ्री पे आपके लिए नाइन, फिर फोर पे आपके लिए सिक्सटीन, इस तरीके से। अब इस तरीके से वैल्यूज़ आई, इस तरीके से वैल्यूज़ आई ना, तो इसका जो ग्राफ है वो आपके लिए इस तरीके से बनेगा, इस तरीके से, यानी कि ये जो ग्राफ है, ठीक है, ये इस तरीके से आपका इसका ग्राफ बनेगा। इसमें थोड़ा सा राउंड शेप आना चाहिए था भाई, अपना राउंड शेप नहीं आ रहा है, ये थोड़ा क्या है गैप का इशू रह जाता है ना यहाँ पे, इसलिए। तो यहाँ से यदि आप यहाँ पे चाहोगे तो यहाँ पे आपके लिए देखो थोड़ा सा वन यहाँ पे ले लो, फिर यहाँ पे टू भी ले सकते हो, यहाँ पे थ्री भी ले सकते हो, यहाँ पे फोर आ जाएगा, फिर फाइव यहाँ पे, लेकिन ये बहुत ही पास पास हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जैसे कि हम यहाँ पे वन दे रहे हैं और यहाँ पे फोर है और यहाँ पे आपका देखो आप नाइन दे दीजिएगा, यहाँ पे आप सिक्सटीन दे दो, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे वन का वन पे यहाँ पे और वन का यहाँ पे, जैसे आप टू दिए तो यहाँ पे टू का यहाँ पे फोर, ठीक है, यहाँ पे टू दिया तो आपको यहाँ पे, फिर आपको थ्री दिया तो यहाँ पे नाइन, फिर आपने फोर दिया तो यहाँ पे सिक्सटीन, इस तरीके से आपका बनना स्टार्ट होगा। और इस तरीके से बनाओगे तो आपका ये जो ग्राफ है वो इस तरीके से बनेगा, इस तरीके से, ठीक है। थोड़ा सा राउंड शेप आएगा, जैसे हमने मॉडुलस एक्स का देखा था ना, इस तरीके से, इस तरीके से, ये इस तरीके से बनेगा भाई इसका ग्राफ। तो ये क्या होता है, ये पैराबोला ग्राफ बनता है इसका, ठीक है। इतना ज़्यादा कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, बस इतना ध्यान रखना है भी हाँ इस तरीके से क्या है ग्राफ यहाँ पे ड्रॉ होता है इस तरीके से।
आप ऐसे भी देख सकते हो भाई, यहाँ से वन और यहाँ पे फिर ये वन, इस तरीके से भाई, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो टू, टू का कहाँ पे आएगा, यहाँ पे फोर आना चाहिए था अपना, ठीक है। तो यहाँ पे हम फोर करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखो कहीं ना कहीं यहाँ पे थ्री का नाइन आएगा, फिर यहाँ पे कहीं ना कहीं फोर का सिक्सटीन आएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको ग्रो, यानी कि ग्राफ आपको ड्रॉ करना है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे अपने पास देखो गैप ये फिक्स नहीं है ना, इसलिए ये इस प्रकार की एरर्स आ रही हैं। तो ये तो हमें इस तरीके से सोल्व कर सकते हैं। यहाँ पे देखने के लिए यहाँ पे वन है, यहाँ आपका फोर है और यहाँ पे आपका नाइन है और यहाँ पे आपका सिक्सटीन है। और यदि आपको कहीं ना कहीं फाइव पे ट्वेंटी फाइव भी चाहिए होगा तो वो भी आप ड्रॉ कर सकते हो यहाँ से, ये देख लीजिएगा ट्वेंटी फाइव। तो इस तरीके से आपका ट्वेंटी फाइव भी आ जाएगा, सेम सिमिलर तरीके से इधर भी आएगा। तो यहाँ से देखने पे देखो वाई, यहाँ पे देखो वाई, अब अपना ग्राफ भी बन गया, सब कुछ तैयार है। अब देखो इसमें क्या पूछा, ग्राफ बन गया, यह आपका देखिए ग्राफ इस तरीके से है, ये किसका ग्राफ है, यह आपका y equal to x square का ग्राफ है, ठीक है। और ये आपके यहाँ से जो भी पॉइंट्स आ रहे हैं ये इस तरीके से यहाँ पे है, ठीक है। अब चलते हैं भाई आगे। तो इसमें देखो आपको क्या पूछा है, आपको यहाँ पे पूछा भाई, आपको रेंज पूछा है, डोमेन पूछा है, ठीक है। तो यहाँ से डोमेन आपका देखो डोमेन, अब डोमेन देखो ये डोमेन तो सभी के लिए डिफाइन है, क्योंकि ये देखो एक्स एक्सिस की लेंथ वो कितनी है भाई, माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट, यहाँ तक क्लियर है। इसी में यदि आप रेंज देखना चाहोगे, अब देखो रेंज यानी कि रेंज का मतलब हाइट, यानी कि वाई एक्सिस को देखो आप, तो वाई एक्सिस में देखो कहाँ कहाँ पे मैपिंग आ रही है, यहाँ से जीरो से लेके ऊपर तक, यानी कि infinite minus minus plus infinite तक। दैट मीन्स यहाँ पे क्या है, इसका रेंज आया जीरो से क्लोज इंटरवल जीरो से लेके इनफाइनाइट तक, ये ठीक है। ये दो आपके क्या आएंगे, आंसर आएंगे।